मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूं इस सुबह के समय के लिए। सर्वशक्तिमान परमेश्वर के चरणों में आने का प्रभु ने जो मौका दिया है। आइए आज सुबह के वचन मनन के लिए नीति वचन चौबीसवां अध्याय उसका ग्यारह और बारहवां वचन हम पढ़ें। जो मार डाल डाले जाने के लिए घसीटे जाते हैं उनको छुड़ा, और जो घात किए जाने को हैं उन्हें मत पकड़ा। यदि तू कहे कि देख मैं इसको जानता ना था, तो क्या मन का जांचने वाला इसे नहीं समझता? और क्या तेरे प्राणों का रक्षक इसे नहीं जानता? और क्या वह हर एक मनुष्य के काम का फल उसे ना देगा? ये बहुमूल्य वचन जो हमने पढ़ा है, इसमें हम स्वर्गीय पिता के दिल के अंदर का दिल के अंदर की वो झलक हमें दिखती है कि किस प्रकार सृष्टिकर्ता एक एक आत्मा को बहुमूल्य समझता है और प्रेम करता है। हम सब उस प्रसिद्ध वचन से परिचित हैं जहां लिखा है, परमेश्वर ने जगत से इतना प्रेम किया कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया। परमेश्वर के हृदय का वो प्रेम को हम कभी भी अपने शब्दों में वर्णन नहीं कर पाएंगे। जब एक प्राण, जब एक व्यक्ति परमेश्वर से बलवा करता है और अनंत काल के न्याय का रास्ता चुनता है, तो पिता पिता के अंदर कितना दर्द है। सर्वशक्तिमान परमेश्वर जो हमारा सृष्टि करता है, पवित्र है और धर्मी है, वो पाप को सह नहीं सकता है, लेकिन अपने संतानों के लिए परमेश्वर के हृदय में जो प्रेम है वो कभी घटता नहीं। बेशक मनुष्य पाप को चुनता है, बेशक परमेश्वर से नफरत करता है। वचन कहती है, जब हम पापी ही थे उसने हमें प्रेम किया। परमेश्वर नहीं चाहता कि कोई भी आत्मा नाश हो। यहां पर परमेश्वर अपने चुने हुए लोगों से कहता है कि उन्हें वो परमेश्वर ने अपने दैवीय व्यवस्था इसलिए दी थी ताकि वो परमेश्वर के पवित्र सिद्धांतों को समझें और परमेश्वर के मार्ग में एक खुशी खुशी के साथ वो चल सके, आनंद के साथ चल सके। यदि एक व्यक्ति प्रभु को प्यार करे, उसे प्रभु के मार्ग में चलना कोई मुश्किल काम नहीं। लेकिन मनुष्य के अंदर पाप के कारण वो बलवा करने का स्वभाव उसको पाप के रास्ते में चलाता है। वो अपनी इच्छाओं के लिए जीता है। और हम जानते हैं कि परमेश्वर का आज्ञा है कि अगर एक व्यक्ति जानबूझकर बलवा करे तो परमेश्वर के सिद्धांत के अनुसार वो दंड के योग्य है। परमेश्वर कभी भी अपने सिद्धांतों को बदलेगा नहीं। लेकिन प्रभु के हृदय को जरा देखें। अगर यहां पर हम देखते हैं, यदि एक व्यक्ति प्रभु के मार्ग में चलता है तो उसका कर्तव्य बनेगा कि वो मार डाले जाने वाले मार्ग में चलने वालों को बचाए। जो घसीटे जा रहे हैं, जो घात किए जाने के लिए घसीटे जा रहे हैं, उनको बचाना है। सच है, वो व्यक्ति ने अपने जीवन में ऐसे काम किए होंगे जिसके कारण वो दंड के योग्य है, लेकिन फिर भी परमेश्वर चाहता है कि वो व्यक्ति पश्चाताप करे और उस भयानक न्याय से बच जाए, क्योंकि सर्वज्ञानी जानता है कि मृत्यु के बाद आगे फिर और कुछ नहीं। मनुष्य जो पाप के मोह से, मोह के मदिरा से टुन है, वो अपने जीवन को हल्का लेता है। वो इस बात को नहीं समझता कि प्रभु प्रभु का वचन कितना गंभीर है कि पाप की मजदूरी मौत है। जब एक व्यक्ति मौत के मुंह में चले जाता है, फिर कभी वापस नहीं आ सकता, कोई उसे बचा भी नहीं सकता। प्रभु यीशु ने लाजर और धनवान के उस दृष्टांत के द्वारा उस दृष्टांत के द्वारा प्रभु ने उस बात को अच्छी तरह समझाया है। वो धनवान का दर्द जो वो तड़पने वाले जगह में अनुभव करता है, उसको कैसे वर्णन किया जाए। वहां से बचने का कोई रास्ता नहीं, वो अनंत काल तक वो दर्द को सहेगा। क्या हम जो परमेश्वर के संतान है, क्या हम एक आत्मा के उस कीमत को हम समझ पाए हैं? सृष्टिकर्ता के नजर में एक आत्मा कितना बहुमूल्य है। यहां तक कि परमेश्वर अपनी महिमा छोड़कर मनुष्य का रूप धारण कर कर आकर क्रूस पर जान दिया। कई बार से हम सिर्फ अपनी ही चिंता करते हैं, हम अपनी परिस्थिति के बारे में बुड़बुड़ाते रहते हैं, लेकिन क्या हमें ये एहसास है कि हमें एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी हमारे कंधों पर है? हमें एक ऐसा जीवन बिताना है जिसने उद्धार के उस आनंद को अनुभव किया है। हमारे जीवन ने दिखाना है कि हमने पाप से छुटकारा पाया है और परमेश्वर के दंड से हम बचे हैं। हमारे आसपास के लोग जो उद्धार नहीं पाए, वो अनंत काल की नाश की ओर भाग रहे हैं। दुश्मन पाप के मोह के जंजीर के द्वारा उन्हें घसीट रहा है। परमेश्वर का दंड का तलवार एक एक के ऊपर है जो पाप को प्यार करता है। और अगर हम कहें हम नहीं जानते, तो परमेश्वर कितने भयानक तौर से हमारा न्याय करेगा। परमेश्वर हमारे हृदयों को जांचता है। जब हम अपने आप को देखते हैं, हम देख सकते हैं परमेश्वर के अनुग्रह ने हमें इस मार्ग में हर क्षण कैसे चलाया। पवित्र आत्मा परमेश्वर हमारे अंदर वास कर रहा है। हम सिद्ध नहीं, लेकिन हमें सिद्धता की ओर बढ़ाने के लिए हमारे साथ है।
सो परमेश्वर के संतान के तौर पर क्या हमारा एक बड़ा जिम्मेवारी नहीं? पुराने नियम के संतों से बढ़कर हमारा कर्तव्य नहीं? अगर क्रूस के पहले के लोगों को परमेश्वर इस प्रकार चेतावनी देता है तो हम जरा सोचें क्रूस के बाद के हमारे लिए कितना गंभीर है। प्रभु हमें कितना ज्यादा न्याय करेगा यदि हम कहें कि हम ये बातों को नहीं जानते। हमें प्रेम के उस जंजीर से बंधे हुए अपने जिम्मेवारी को समझना है। हमें इस संसार का ज्योति के तौर पर चुना है। अंधकार में तड़पने वालों के लिए प्रकाश का काम हमने करना है। अगर हम अपने कर्तव्य को तुच्छ समझें, प्रभु का वचन कहता है कि परमेश्वर हर एक को उसके काम के अनुसार उसके काम का फल उसे देगा। आइए हम अपने आप को जांच कर देखें। हमारे पास हर प्राण के लिए, हर व्यक्ति के लिए वो सुसमाचार स्वर्ग ने सौंपा है, वो खुशखबरी सौंपा है। हम अपनी चिंता ना करें, हम स्वार्थी ना बने, लेकिन परमेश्वर के प्रेम से भर जाएं, ताकि हर किसी को हम मौत के उस चुंगल से बचाएं। हम दूसरों को तुम पापी हो बोलकर उनकी आलोचना ना करें, वरन हम उनके लिए आंसू बहाएं। हमारा हृदय उनके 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 लिए उस बोझ से भर जाए, ताकि हम सुसमाचार के गवाह हो सकें। हमारी बातों से बढ़कर आइए हमारा जीवन अपने आप बात करें। परमेश्वर के सामने जब हम खड़े हो तो स्वर्ग हमें अयोग्य या विश्वासघाती ना कहने पाए। प्रभु हम इन दिनों में हमारे हृदय को उस प्रेम से भरें ताकि हम प्रभु की आज्ञाओं का पालन कर सकें। आइए हम प्रार्थना करें। हमारे अनुग्रहकारी दयालु पिता, हम आपका धन्यवाद देते हैं। बाप, आपके बहुमूल्य वचन के लिए धन्यवाद। प्रभु, हमारे जीवन में आपने प्रतिदिन हमें हमारी सोच से बढ़कर हमें चलाया, हमारे पापों के अनुसार हमारे साथ व्यवहार नहीं किया। लेकिन आज हम आपके सामने जब आते हैं प्रभु, हमारे कंधों पर बड़ी जिम्मेवारी है। हमारे हृदय को उस प्रेम से भर दे ताकि हमारे आसपास जब लोग पाप की ओर, नाश की ओर भागते हैं, हम अपनी चिंता करते हुए ना रहे प्रभु, वरन उनके लिए आंसू बहाएं। उनके सामने हमारा जीवन नमूना एक आदर्श का जीवन हो जाए, ताकि वो उस दंड से बचकर आपसे मेल करें, उस उद्धार को अनुभव कर सकें। आपकी आशीष मांगते पिता, सब महिमा आप ही को देते हैं। हमारी जिम्मेवारी को याद दिलाने के लिए धन्यवाद। यीशु मसीह के मधुर नाम से मांगते हैं, आमीन। प्रभु हम सबको बहुत आयत में आशीष दे। हमारा प्रभु अति शीघ्र आ रहा है। मारानाथा।